अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। भक्ति में व्रत का बहुत अधिक महत्व है। ज्ञान में भी परमात्मा प्राप्तियों का मूल आधार ईश्वरीय धारणाओं के प्रति हमारी दृढ़ता ही है। साथ ही समय-समय पर हम अपनी कमजोरियों को दूर करने के लिए बहुत से व्रत अर्थात प्रतिज्ञाएं भी करते हैं, परंतु देखा जाता है कि समय अनुसार न चाहते हुए भी ये प्रतिज्ञाएं व व्रत कमजोर हो जाते हैं और कई बार टूट भी जाते हैं। इस कमजोरी का क्या कारण व निवारण है, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा जानेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
तो सब आज हम बात करेंगे 2 जनवरी 79 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है संपूर्णता की समीपता ही विश्व परिवर्तन की घड़ी की समीपता है। तो सब परमात्मा कहते हैं कि आज बाप दादा हर एक बच्चे की आदि से अब तक के संगम युगी अलौकिक जन्म की जन्म पत्री देख रहे थे। हर एक बच्चे ने दिव्य जन्म लेते बाप दादा से व स्वयं से क्या-क्या वायदे किए हैं और अब तक कौन से वायदे और किस परसेंट में निभाए हैं। वायदा करना और निभाना, इसमें कितना अंतर रहा है, वह करना और निभाना समान है, यह जन्म पत्री देख रहे थे।
जब हम परमात्मा के बच्चे बनते हैं और निश्चय होता है कि परमात्मा की श्रीमत हमें ये मिल रही है, तो उस श्रीमत को पालन करने के लिए हम प्रतिज्ञा करते हैं, वायदा लेते हैं कि बाबा ने जो कुछ कहा है हम करके दिखाएंगे।
जी।
जैसे परमात्मा का पहला पहला वायदा हम सबको पहली पहली प्रतिज्ञा के रूप में मिलती है कि देह सहित देह के सब संबंधों को भूल कर मुझे याद करो।
जी।
और हम संकल्प करते हैं कि बाबा आपने जो श्रीमत दी है इसको हम संपूर्ण पालन करेंगे, व्रत के रूप में पालन करेंगे।
जी।
लेकिन ये व्रत हमने लिया, फिर अगर देह या देह के संबंध याद आ रहे हैं, माना हमने उस वायदे को पालन नहीं कर पाया, तो परमात्मा कहता है एक एक बच्चे की मैं जन्म पत्री देख रहा हूँ कि वायदा तो किया लेकिन उसको कितना निभाया, कितना प्रैक्टिकल जीवन में उतारा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कई बार हम लोग परमात्मा के आगे वायदा कर लेते हैं, संकल्प ले लेते हैं, लेकिन चलते चलते जब अटेंशन उससे हटता है, कोई ऐसी परिस्थितियां बनती हैं तो वायदा भूल जाता है। परमात्मा कहते हैं बच्चे जो संकल्प लिया है उसको रिवाइज करो, उसको याद रखो, ताकि कोई भी परिस्थितियां आपके उस वायदे को तोड़ ना सकें।
परमात्मा कहते हैं कि हर वर्ष हर एक बच्चा यथाशक्ति बाप के सम्मुख वायदे करते हैं, अर्थात बाप से प्रतिज्ञा करते हैं। रिजल्ट में क्या देखा? प्रतिज्ञा करते समय बहुत उमंग उत्साह से, हिम्मत से संकल्प लेते हैं। कुछ समय संकल्प को साकार में लाने का, समस्याओं का सामना करने का, शुभ भावना से, कल्याण की कामनाओं से संपर्क में आते सफलता मूर्त बनते हैं। परंतु चलते चलते कुछ समय के बाद फुल अटेंशन के बजाय सिर्फ अटेंशन रह जाता और अटेंशन के बीच बीच अटेंशन बदल टेंशन का रूप भी हो जाता है।
क्योंकि जब अच्छे वायुमंडल में कोई आत्माएं आती हैं और जब ऐसी बातें सुनती हैं तो उनको ये उमंग आता है कि हम कर सकते हैं, उनके लिए बहुत सहज लगता है।
जी।
अच्छे वायुमंडल में आके हर चीज़ के वायदे कर लेते हैं, लेकिन जब वो संगठन में बाहर, बाहर के संसार में जाते हैं और ऐसी ऐसी बातें उनके सामने घटित होती हैं तो जो अटेंशन है कुछ समय तो कायम रहता है कि मैंने भगवान के घर में भगवान के सामने ये, ये संकल्प लिए हैं, अपनी दृष्टि वृत्ति को हम पवित्र बनाएंगे, मुख से कभी कुवचन नहीं बोलेंगे, काम क्रोध पर संपूर्ण विजय प्राप्त करेंगे।
हम्म।
ये सब वायदे ब्राह्मण जीवन में भगवान के बच्चे बनते ही सब लोग ले लेते हैं।
जी।
लेकिन जब वो अपने कर्म क्षेत्र पर जाते हैं और उनके सामने ऐसी परिस्थितियां घटती हैं तो कभी-कभी चलते-चलते वो वायदा भूल जाता है, अचानक फिर बाद में याद आता है।
हम्म।
तो परमात्मा कहता है कई बच्चे सफलता को प्राप्त भी करते हैं, लेकिन कभी-कभी वो अटेंशन टेंशन में बदल जाता है, भूल जाता है और फिर टेंशन में आकर के कहते हैं मैं क्या करूं, मैं कर ही नहीं पाया।
हम्म। उल्टा वो चीज़ बार-बार उनके मन को खाती है, उनको लगता है कि हम चाहते थे पर कर नहीं पाए।
हाँ, क्योंकि वो संकल्प तो एक बार ले लिया, लेकिन वो परिस्थितियां ऐसी आ गई, कोई बात ऐसी आ गई तो बात हो गया, तो सोचते हैं कि मैंने भगवान के सामने तो ये वायदा किया था, ये वायदा किया था, फिर अंदर अंदर चलता है और फिर उस पर अटेंशन देते हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो परमात्मा कहता है अटेंशन तो देते हैं, लेकिन बीच बीच में वो टेंशन में बदल जाता है।
हम्म। परमात्मा कहते हैं कि विजय हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। यह समर्थ संकल्प धीरे-धीरे रूप परिवर्तन करता जाता है।
जन्म सिद्ध अधिकार है के बजाय कब कब बाप दादा के आगे यह बोल निकलते हैं कि अधिकार दो, शक्ति दो। है शब्द दो शब्द में बदल जाता है। मास्टर दाता, वरदाता, दाता के बजाय लेता हो जाते हैं। ऐसे पुरुषार्थ की स्टेज कब तीव्र पुरुषार्थ, कब पुरुषार्थ, कब हलचल, कब अचल, इसमें चलते रहते हैं और चलते चलते रुक जाते हैं। अब तक के रिजल्ट में रास्ते के नज़ारों में मंजिल की तरफ से किनारा कर लेते हैं। अब तक भी ऐसे खेल दिखाते रहते हैं, लेकिन यह कब तक?
क्योंकि परमात्मा तो चाहते हैं कि बच्चे अपनी संपूर्णता की मंजिल को प्राप्त करें और उसके लिए जो साइट सीन्स आती हैं उसमें रुके नहीं, कुछ भी हो रहा है उनको पार करते, क्रॉस करते आगे बढ़ जाएं।
जी। हम्म।
लेकिन कई ऐसी साइट सीन्स आ जाती है जिसमें वो ठहर जाते हैं। तब परमात्मा हमारा ध्यान खिंचवा रहे हैं कि वायदे जो किए हैं कि विजय हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है, हम विजयी बन करके रहेंगे, इस वायदे पर कायम रहो, इसको बार बार स्मृति में लाओ। लेकिन जब कभी कोई माया की ऐसी परिस्थितियाँ आती हैं, जब वो हार होने लगती है, तो बाबा को ये कहते, बाबा आप मदद करो, कुछ सहयोग दो, साथ दो, तो दो दो करने लगते हैं। एक तरफ संकल्प लिया हम विजयी हैं और दूसरी तरफ फिर सहयोग मांगना शुरू कर देते हैं, तो ल्योता बन जाते देवता की बजाय। तो परमात्मा हम सबका ध्यान खिंचवा रहे हैं कि बच्चे, क्या जो आपने संकल्प किया है उस संकल्प के अनुसार मंजिल को सामने रख करके तीव्र पुरुषार्थ चल रहा है, या बीच बीच में कहीं ना कहीं रुकती कला हो रही है, रुक रहे हो, ठहर रहे हो। और कई ऐसी बातें, क्योंकि कभी भी जब मंजिल पर हम किसी भी स्थान पर पहुंचना चाहते हैं तो साइट सीन्स तो आती ही हैं, लेकिन अगर साइट सीन्स को देखने लगे या ठहर गए तो हम मंजिल से दूर हो जाएंगे, उस मंजिल पर पहुंच नहीं सकेंगे।
हम्म। जी।
लेकिन जिसको लक्ष्य पक्का है कि मुझे समय पर पहुंचना है, कुछ भी हो रहा हो बीच में, उस पर ध्यान नहीं देता। तो परमात्मा हम सबसे प्रश्न कर रहे हैं, क्या आप उस मंजिल के समीप पहुंच रहे हो जो वायदे किए हैं, उन वायदों को संपूर्ण रीति से निभा रहे हो या बीच बीच में ठहर जाते हो?
मतलब एक ही वातावरण में अनेक आत्माएं एक ही दृढ़ प्रतिज्ञा करती हैं, परंतु कुछ निभा पाती हैं और कुछ नहीं। फर्क कहाँ होता है?
उसका कारण यही है कि जो निभा रहे हैं ना, निभा पा रहे हैं, उसका कारण है वो वायुमंडल को बार बार ध्यान पर रखते हैं, स्मृति में लाते हैं। और कई हैं जो अलबेलेपन में वहाँ किया, संगठन में कर लिया और बाद में गए तो भूल गए, वायदा ही भूल जाता है कि मैंने कोई संकल्प लिया भी था।
हम्म। जी।
सबके बीच में हाथ उठा दिया, सब संकल्प कर रहे हैं, हमने भी कर लिया, लेकिन हमने इस पर गौर नहीं किया कि हम परमात्मा के आगे कौन सी संकल्प कर रहे हैं।
हम्म।
उन्होंने हमें संकल्प दिया और हमने वायदे के रूप में लोगों ने किया तो हमने भी कर लिया, तो वहाँ पर हम फेल हो जाते हैं क्योंकि हमने उसको महसूस नहीं किया कि परमात्मा जो हमको कह रहे हैं वो मुझे करना है इसलिए कह रहे हैं, सिर्फ हाथ नहीं उठाना है, सिर्फ संकल्प नहीं करना है कि मैं जो संकल्प कर रहा हूँ इसके लिए कुछ भी सहन करना पड़े, कुछ भी त्याग करना पड़े, मरना पड़े, मिटना पड़े, लेकिन जो हमने संकल्प लिया है उसको हम करके छोड़ेंगे।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे जो दृढ़ संकल्पधारी आत्माएं हैं वो तो विजय प्राप्त कर लेती हैं, लेकिन जिन संकल्पों में जिनके कमजोरी है, कैसे हो सकता है, तो बहुत बड़ी बात है, हमने संकल्प तो लिया लेकिन कैसे होगा, इस प्रकार के कमजोर संकल्प उनको हरा देते हैं।
जी। जी, परमात्मा कहते हैं कि बाप दादा भी अभी नया खेल देखना चाहते, तो इस नए वर्ष में अब ऐसा नया खेल दिखाओ जिस खेल में हर दृश्य का लक्ष्य सदा विजय हो। हम विजयी हैं, विजयी रहेंगे, ऐसा संकल्प सदा हर कर्म में प्रत्यक्ष दिखाई दे। अब पुरुषार्थ के प्रत्यक्ष फल स्वरूप अर्थात सफलता स्वरूप बन स्वयं भी हर कार्य में सफल रहो और सर्वात्माओं को भी सफलता मूर्त का वरदान दो। पुरुषार्थ स्वरूप के बजाय वरदानी महादानी स्वरूप में रहो, जिससे स्वयं भी प्रत्यक्ष फल का अनुभव करेंगे और अन्य आत्माओं को भी प्रत्यक्ष फल के अधिकारी बनाएंगे।
कई बार हम लोग पुरुषार्थ शब्द को समझ लेते हैं कि गलतियां तो हमसे होंगी, हम तो पुरुषार्थी हैं, ये शब्द प्रयोग करके अपने को ढीला कर देते हैं।
जी।
तो परमात्मा कह रहे हैं सिर्फ मैं पुरुषार्थ कर रहा हूँ, मैं विजयी बन जाऊँगा, नहीं, मैं विजयी था, विजयी हूँ, विजयी बन करके दिखाऊंगा।
जी।
ये दृढ़ संकल्प करो और ये पुरुषार्थी शब्द को वरदानी स्वरूप में चेंज करो कि मैं तो वरदानी आत्मा हूँ, मैं महादानी आत्मा हूँ, मैं सबको सहयोग साथ देने वाली आत्मा हूँ, मैं तो संपन्न बन करके दिखाऊंगा।
जी।
अगर मेरी हार हो रही तो दूसरों को मैं मदद क्या कर सकता हूँ।
हम्म।
इसलिए परमात्मा हम सबको कहते हैं कि पुरुषार्थी शब्द की बजाय वरदानी और महादानी बन करके हर एक आत्मा को दान करो। दान करोगे तो उनकी दुआएं आपकी कमी कमजोरियों को समाप्त कर देंगी।
हम्म।
बहुत अच्छी विधि है। कई बार हम सोचते हैं मेरे पास तो है नहीं, मैं दूसरों को कैसे दूं, हमारी धारणा इतनी ऊंची नहीं, फिर मैं कैसे बताऊं। तो इसकी एक बहुत अच्छी युक्ति परमात्मा बताते हैं कि अगर इस स्वरूप में रहते हो कि मैं विजयी हूँ, मैं वरदानी मूर्त हूँ, तो अपनी संपूर्णता के स्वरूप को सामने रख करके और कोई कमी कमजोरी की परवाह किए बिना आप दान करो, दूसरों को दो, और दूसरे अगर उसको सुन करके समझ करके अपने जीवन को महान बना लेंगे तो उनकी दुआएं हमारी छोटी मोटी कमियों को सह समाप्त कर देंगी।
हम्म, और इसलिए परमात्मा ने कहा कि अब भाषा परिवर्तन करो।
स्वभाव संस्कार भी परिवर्तन करो, स्वयं भी परिवर्तन करो। स्वभाव संस्कार सर्वात्माओं को भी प्रत्यक्ष फल के अधिकारी बनाएंगे। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि संपूर्णता की समीपता ही विश्व परिवर्तन के घड़ी की समीपता है। इसलिए अब बीती सो बीती कर व्यर्थ का खाता समाप्त करो, सदा समर्थ का खाता हर संकल्प में जमा करो।
कई बातें जो बीत गई उनका हम चिंतन न करें।
जी।
जो बीती बातें कमजोरी की, उन बीती बातों को फुल स्टॉप लगाएं और लक्ष्य रखें कि मुझे संपन्न संपूर्ण बनना है।
जी। हम्म।
संपूर्णता की मंजिल ही परिवर्तन का आधार है।
जी।
परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि उस परिवर्तन के लिए आप इतना दृढ़ संकल्प करो कि मुझे कोई भी व्यर्थ संकल्प नहीं चलेंगे। मैं समर्थ आत्मा हूँ, शक्तिशाली आत्मा हूँ, व्यर्थ को नहीं आने देंगे।
जी।
तो जो संकल्प बातें आपको व्यर्थ में लिए जा रही हैं उस व्यर्थ पर कंट्रोल करो।
हम्म।
व्यर्थ समाप्त हो जाएगा, आत्मा समर्थ शक्तिशाली बन जाएगी, सहज संपूर्णता को प्राप्त कर लेगी।
परमात्मा कहते हैं कि अभी से सदाकाल के लिए अपने को ताज, तिलक और तख्तधारी अनुभव करो। तिलक का मिट जाना अर्थात स्मृति से नीचे आना है। अभी यह बातें स्वप्न से भी समाप्त करो। ऐसा समाप्ति समारोह मनाओ।
ये तीनों चीज़ें बहुत जरूरी हैं। एक है आत्मिक स्वरूप का तिलक और दूसरा है पवित्र विचारों का एक ताज, शुद्ध संकल्पों का ताज और परमात्मा का दिल तख्त।
जी। जी।
जो आत्मा इन तीनों चीज़ों को धारण करके रखती हैं, आत्मिक स्वरूप में स्थित रहती, माना तिलक लगा हुआ है, ये भूले नहीं कि मैं आत्मा हूँ, नहीं तो तिलक जैसे मिट गया।
हम्म। जी। हम्म।
और एक अपने शुद्ध संकल्पों से एक लाइट का ताज, क्राउन है हमारे सिर पर।
जी।
स्थूल कोई क्राउन नहीं है, लेकिन पवित्र विचारों का एक ओरा है, आभा मंडल है, उसके बीच में मैं आत्मा हूँ।
जी। जी।
और परमात्मा ने जो मुझे आज्ञाएं दी हैं उस आज्ञाओं पर चल करके मैं परमात्म दिल तख्त नसीन आत्मा हूँ।
जी।
तो तख्त, ताज और तिलक, ये तीनों अगर स्मृतियां रहती हैं कभी हार नहीं होगी, सदा विजयी बन जाएंगे। तो परमात्मा कहता है इस स्मृति को सदा रिवाइज करो, तो आप कभी भी फेल नहीं होंगे, सफल होते जाएंगे।
हम्म। हम्म। तो सब परमात्मा कहते हैं कि विश्व सेवा में संकल्प, वाणी और कर्म से दिन रात सच्चे सेवाधारी बन संगठित रूप में सदा तत्पर हो जाओ तो विश्व सेवा में स्वयं की चढ़ती कला स्वतः होती जाएगी। पुण्य आत्मा बन पुण्य का फल प्राप्त कर रहे हैं, सदा ऐसे अनुभव करेंगे।
जो विश्व सेवा के कार्य में मन वाणी कर्म से, तन मन धन से लगे रहते हैं और कोई चीज़ की परवाह नहीं करते हैं, मुझे विश्व कल्याण की सेवा के लिए परमात्मा ने निमित्त बनाया है, इस सेवा में लगते हैं तो उनकी स्वतः चढ़ती कला होती है, आगे बढ़ते जाते हैं।
जी। जी। हम्म।
ये जैसे बहुत बड़ा पुण्य का कार्य है, किसी भी आत्मा को परमात्मा के समीप ले आना, उनको सही मार्ग दिखाना, उनके चरित्र का उत्थान करना एक बड़ा पुण्य का कार्य है।
जी।
तो परमात्मा कहता है ये जो पुण्य का कर्म आप कर रहे हो इससे आपकी नेचुरल चढ़ती कला है, इसके लिए और कोई पुरुषार्थ करने की जरूरत नहीं है।
हम्म।
आप इस सेवा में लग जाएंगे तो आपकी उन्नति स्वतः होती जाएगी।
बिल्कुल, परमात्मा कहते हैं कि अभी प्राप्ति की मशीनरी तीव्र गति से अनुभव करेंगे, व्यर्थ का भी और समर्थ का भी, दोनों कर्म का फल लाख गुणा प्राप्ति क्या होती है ये सब अनुभव करेंगे।
अगर कुछ व्यर्थ किया, मान लो कोई उल्टा कर्म किया, श्रीमत के विपरीत कर्म किया, तो जो भोगना है उसकी वो भी कई गुना है।
जी। हम्म।
क्योंकि ज्ञानी आत्माएं, अनजान आत्माएं कर रही हैं, उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं, किया और भोगा। लेकिन अगर समझ करके ज्ञानी तू आत्मा बन करके फिर कोई गलत कर्म कर रहे हैं, विकारों के अधीन होकर के कोई पाप कर रहे हैं, तो उसकी जैसे श्रेष्ठ कर्म की पुण्य की खाता भी बहुत कई गुना मिलता है रिटर्न में, ऐसे ही गलत कर्म का, पाप कर्मों का भी बोझ जो है वो कई गुना होकर के प्राप्त होता है।
जी। हम्म।
इसलिए परमात्मा कहता है ज्ञानी तो आत्माओं को बहुत समझ करके, सोच समझ करके कर्म करना है।
हम्म। परमात्मा कहते हैं कि इसलिए लाख गुणा जमा करने का समय अब बाकी थोड़ा सा रह गया है। अब का जमा होना जन्म जन्मांतर की प्रालब्ध बनाना है। इसके लिए विशेष क्या करना है? सिर्फ दो बातें याद रखो। एक, सदा अपने को विशेष आत्मा समझ, संकल्प व कर्म करो। दूसरी बात, सदा हर एक में विशेषताओं को देखो। हर आत्मा में विशेष आत्मा की भावना रखो। साथ विशेष बनाने की शुभ कल्याण की कामना रखो।
परमात्मा हम सबको पुण्य आत्मा बनने की बहुत सुंदर विधि बता रहे हैं कि अगर संकल्प, बोल और कर्म में अपने आप को मैं विशेष आत्मा समझ करके विशेष बोल बोलती हूँ, अच्छे बोल बोलती हूँ, तो मैं विशेष आत्मा हूँ। और सामने वाली आत्माएं जो हैं वो भी विशेष आत्माएं हैं, उनकी कमी कमजोरी को न देख करके उनकी विशेषताओं को हम देखें और उनके प्रति हम शुभ भावनाएं रखें, शुभ चिंतन करें, तो हम पुण्य आत्मा बन जाएंगे, हमारा लाख गुना जमा होता जाएगा।
जी।
तो परमात्मा ये दो विधियां बता रहे हैं, एक खुद को विशेष आत्मा समझो और दूसरी जो आपके संबंध संपर्क में आते हैं उनके अंदर क्या विशेषताएं हैं, उन विशेषताओं पर ध्यान दो।
जी।
तो जब विशेषताएं देखेंगे तो आप विशेष खुद ही बन जाएंगे और आपका पुण्य जमा होता जाएगा।
बिल्कुल, परमात्मा कहते हैं कि सदा एक बात का अटेंशन रखो।
जिस अवगुण व कमजोरी को हर आत्मा छोड़ने का पुरुषार्थ कर रही है, ऐसी दूसरे द्वारा छोड़ने वाली चीज को स्वयं कभी धारण नहीं करना। दूसरे द्वारा फेंकी हुई चीज को लेना यह ईश्वरीय रॉयल्टी नहीं।
हमारी मातेश्वरी जी हमेशा कहती थी कि जो बच्चे कोई भी कमी कमजोरी छोड़ना चाहते हैं, छोड़ने का पुरुषार्थ कर रहे हैं और आप उसको देख करके उनकी कमियों का वर्णन कर रहे हो, उसको बार बार इधर उधर चिंतन में ला रहे हो, माना उसकी कमी कमजोरियों को आप उठा रहे हो।
हम्म।
जो छोड़ने वाली चीज़, कोई गंदगी छोड़ रहा है तो क्या आप उस गंदगी को उठा के अपने कमरे में अपने पा, पास रखेंगे?
हम्म।
तो परमात्मा हम सबको ये बहुत सुंदर शिक्षा देते हैं, किसी की कमी कमजोरी को नोट करना माना उसकी गंदगी को अपने पास भरना।
जी। हम्म।
इसलिए हमें किसी की कमियों को देखना नहीं, क्योंकि कोई छोड़ रहा है, खुद ही छोड़ने का पुरुषार्थ कर रहा है।
हम्म।
कौन चाहता है कि मेरे अंदर ये संस्कार हो, मेरे अंदर ऐसी कमी कमजोरी हो? हर एक पुरुषार्थी आत्मा पुरुषार्थ कर रही है, इसलिए उसकी कमी और कमजोरियों पर मुझे ध्यान नहीं देना है, उनकी विशेषताओं को ही मुझे देखना है।
वैसे परमात्मा कहते हैं कि बाप की याद ही जादू का मंत्र, जादू के मंत्र द्वारा जो सिद्धि चाहो तो पा सकते हो। जैसे स्थूल में भी किसी कार्य की सिद्धि के लिए मंत्र जपते हैं, तो यहाँ भी अगर किसी कार्य में वृद्धि चाहते हो तो यह महामंत्र ही विधि स्वरूप है। ऐसा जादू मंत्र जो सेकंड में जादू मंत्र कर दो, अर्थात परिवर्तन कर दो।
वास्तव में जब हम बाबा शब्द कहते हैं तो उस निराकार परमात्मा की याद आनी चाहिए, क्योंकि बाबा तो आजकल दुनिया में बहुत हो गए हैं।
जी। हम्म। हम्म।
तो परमात्मा कहते हैं जब बाबा शब्द कहते हो तो इस देह से डिटैच होकर के उस निराकार की तरफ बुद्धि लग जाए।
हम्म।
जब उसमें बुद्धि टिक जाएगी तो ये बाबा शब्द जादू का काम करेगा, क्योंकि परमात्मा वैसे भी कहते हैं वो जादूगर है।
हम्म।
तो इस जादू मंत्र के आधार से हम अपने कार्य में सफल हो सकते हैं और जिस सेवा में निकलते हैं उसमें हम वृद्धि कर सकते हैं, विस्तार कर सकते हैं।
हम्म।
तो ये विधि परमात्मा हम सबको सिखा रहे हैं कि कोई भी कार्य के लिए जाते हो, करावनहार परमात्मा है, वो कराएगा। बहुत अच्छे श्रेष्ठ सकारात्मक संकल्प करके फिर कार्य प्रारंभ करो, तो ये जादू मंत्र का काम करेगा।
जी।
सहज वो कार्य सफल हो जाएगा, सिद्धि प्राप्त हो जाएगी।
हम्म।
लेकिन अगर कहीं भी कोई नेगेटिव संकल्प ले लिया तो उसमें सफलता नहीं मिलेगी।
हम्म।
इसलिए कार्य की सफलता का आधार है एक बाबा की स्मृति।
और इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि सदा स्मृति तो सदा सिद्धि। कभी-कभी स्मृति होगी तो सदा सफलता नहीं होगी, कभी-कभी होगी। तो यह वर्ष सदा को अंडरलाइन लगाने का वर्ष है।
याद रहना बड़ी बात नहीं, लेकिन सदा याद में रहना यही बड़ी बात है। बस अब आज हमने बहुत ही गहराई से कैसे स्व परिवर्तन और विश्व परिवर्तन में हम मददगार बन सकते हैं, उन विधियों को जाना। और सब स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि परिवर्तन की घड़ी को समीप लाने का आधार है हमारी संपूर्ण और समर्थ स्थिति, और इसके लिए हमें व्यर्थ के खाते को समाप्त कर सदा ताज, तख्त और तिलकधारी रहने का पुरुषार्थ करना है। परमात्मा ने कहा कि हमें कभी भी किसी के अवगुण व कमजोरी न देखनी है, न वर्णन करना है। हमें सदा ही सभी की विशेषताएं ही देखनी है। परमात्मा ने कहा कि सदा याद रहे कि सदा सिद्धि का आधार है सदा परमात्मा की स्मृति। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाजत। ओम शांति।
मुख्य सार, पुरुषार्थ करने के बाद क्या करना है? सफलता स्वरूप बन सफल रहो और सर्व को सफलता मूर्त का वरदान दो। विश्व सेवा में चढ़ती कला कब होगी? संकल्प, वाणी और कर्म से सच्चे सेवाधारी बन संगठित रूप में तत्पर होने से। रूहानी रस्म, एक दो के विशेषताओं का वर्णन करना, सहयोग और स्नेह के पुष्पों की लेन देन करना, हर कार्य में हाँ जी व पहले आपका हाथ बढ़ाना, रूहानी वृत्ति व वाइब्रेशंस का धूप जगाना।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।